Hello dear learners, सबसे पहले तो happy Independence Day to everyone, ठीक है। और बाकी इस वीडियो की बात कर लेते हैं। हाँ, एक मेरा मतलब ड्रीम प्रोजेक्ट था कि मैं मतलब उन बच्चों के लिए भी जो English को केवल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, केवल English को नंबर लाने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सीखना चाहते हैं, वो एक्चुअल में इस लैंग्वेज को समझना चाहते हैं, so that they could use it in their practical life, in real life they could use it. Okay, तो उनके लिए एक बैच हम काफी टाइम से बनाने के बारे में सोच रहे थे। तो finally we are here with the announcement for that batch. तो एक हम नया बैच अनाउंस कर रहे हैं एंड द Batch Code और the batch name of it is ASEC FOUNDATION, ठीक है, ASEC FOUNDATION. आ, ये जो बैच है मैं आपको बता देता हूँ, इसमें English का हम कॉम्प्रिहेंसिव SYLLABUS कवर करेंगे, बट ये किन्हीं वन डे कॉम्पिटिशन्स को या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को टारगेट करने के लिए नहीं है। इस English में जो लैंग्वेज के डिफरेंट स्किल्स होते हैं, लैंग्वेज स्किल्स होते हैं, आपका स्पीकिंग है, रीडिंग है, राइटिंग है, लिसनिंग है, ठीक है, उनको सबको हम कवर करेंगे। मतलब इसका बेसिक पर्पस ये है कि जो लर्नर है, जो भी इस बैच को ज्वाइन करता है, जो भी हमारे लर्नर्स हैं, ठीक है, वो लर्नर्स हमारे कॉन्फिडेंट हो English को लेकर। देखिए, एक आप लोग जानते होंगे जनरली हम लोग English पढ़ते हैं तो ग्रामर सीखने के लिए केवल ग्रामर सीखते रहते हैं, रूल्स याद करते रहते हैं, चीजों को याद करते रहते हैं, but just remembering things और knowing things doesn't make you effective language user. आप चीजें पता चल जाने से हम इफेक्टिव लैंग्वेज यूजर नहीं हो जाते हैं। लैंग्वेज को हम अपनी रियल लाइफ में यूज कर पाए, रियल सिचुएशंस में यूज कर पाए, ठीक है। When we have to communicate with someone, हम उसको सही तरीके से इफेक्टिवली, कॉन्फिडेंटली लैंग्वेज का उपयोग कर पाए अपने जीवन में। तो लैंग्वेज सीखने का ये होना चाहिए पर्पस कि हम जरूरत पड़ने पे इसका उपयोग भी अपने जीवन में कर पाए। ये नहीं कि हम केवल सीखते रहे, याद करते रहे क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट्स, रूल्स, लेकिन जब जरूरत पड़ती है कभी भी उसको यूज करने की, ठीक है, देन वी फेल। फिर हमें वापस वही हिंदी पे आना पड़ता है कि हमें हिंदी में ही लिखना पड़ता है WhatsApp मैसेज, हमें हिंदी में ही लिखना पड़ता है एप्लीकेशन, हमें हिंदी में ही बातचीत करनी पड़ती है किसी से भी, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो। तो ये जो हमारा ASEC FOUNDATION SYLLABUS है या जो हमारा कोर्स है, इसका SYLLABUS हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि आपको English की एक डीप अंडरस्टैंडिंग, एक सॉलिड फाउंडेशन प्रोवाइड करेगा। लैंग्वेज के यूसेज, लैंग्वेज के बेसिक्स, लैंग्वेज का एप्लीकेशन, ठीक है, सब आपको क्लियर होगा। इससे केवल आपको नंबर ही नहीं आएंगे। अगर आप कोई मान लीजिए एकेडमिक का या कोई एंट्रेंस एग्जाम या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देते हैं तो obviously it will help you to perform better in those exams, but that is not the aim. वो हमारा एम नहीं है। हम आपको इसलिए English नहीं सिखा रहे, हम आपको इसलिए English सिखा रहे हैं कि आपको सही English का यूज करना है, सही English के यूसेस क्या हैं वो आपको आए, और लैंग्वेज को आप अपना प्रैक्टिकल और रियल लाइफ में यूज कर पाए जरूरत पड़ने पे, ठीक है। तो मतलब आइए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इसके बता देता हूँ कोर्सेज का हमने क्या डिजाइन किया। देखिए, ASEC FOUNDATION BATCH जो है इसमें एक grammar and concepts, grammar concepts and uses ये आपको सिखाए जाएंगे, Vocabulary एंड Word Formation ये आपको सिखाया जाएगा, and reading comprehension which is a very big problem in North Indian areas, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बच्चों का जनरली जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स होते हैं उनकी हमेशा एक समस्या होती है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का यूज कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी काफी ज्यादा होता है। सेंटेंस अरेंजमेंट्स हैं आपके, पी क्यू आर एस जिन्हें हम कहते हैं, या क्लोज टेस्ट हैं, या आपका अनसीन पैसेजेस जो आते हैं, ठीक है, वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड ही होते हैं, मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का ही टेस्ट होता है, ठीक। तो यहाँ पे हमने ये जो तीनों मेजर एस्पेक्ट्स जो हैं लैंग्वेज लर्निंग के, इनको हमने कवर किया, grammar concepts and uses, vocabulary and word formation, reading comprehension practice. ये तीन मेजर मतलब एस्पेक्ट्स हैं लैंग्वेज के जिनको हम स्पेशली स्ट्रेस और फोकस करेंगे इस बैच में, ओके। देखिए, जैसे कि जो Grammar Concepts and Uses है, इसमें the sentence and its parts, sentence है, सेंटेंस का structure, phrases, words, clauses, their types, their positions, their applications, their interactions, उनके आपस के इंटरेक्शन, डिफरेंसेस, ये सब आपको सिखाया जाएगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच जो होते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच के टाइप्स, सब टाइप्स, उनके फीचर्स, फीचर्स का मतलब उनके एट्रीब्यूट्स कि, अ, पार्ट्स ऑफ स्पीच में अलग-अलग फीचर्स होते हैं, ठीक है। जैसे सपोज कोई प्रेपोजिशन है तो प्रेपोजिशन के एक तो टाइप्स हो गए, ठीक है, simple preposition, compound preposition, preposition phrases हो गई, या उनको और भी हम टाइप में कैटेगराइज कर सकते हैं, जैसे सम प्रेपोजिशंस ऑफ प्लेस हो गए, सम प्रेपोजिशंस ऑफ मूवमेंट हो गए, सम प्रेपोजिशन ऑफ टाइम हो गए, सम प्रेपोजिशन ऑफ फ्रीक्वेंसी हो गए, सम प्रेपोजिशन ऑफ रिलेशन हो गए, ठीक है। तो वो सब उसमें हो जाएगा। And correct uses, all parts of speech, जितने भी पार्ट ऑफ स्पीच आपके हैं, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, उनके टाइप्स एंड सब टाइप्स को हम सीखेंगे डिटेल में, उनके फीचर्स जो होते हैं उनको भी सीखेंगे, और उनके करेक्ट यूसेस कि उनको लेकर किस तरीके की लोग गलतियां करते हैं, किस तरीके से मिस्टेक्स करते हैं, और वो उनके करेक्ट यूसेस क्या होते हैं, उन्हें कैसे हमें यूज करना चाहिए अपनी डेली लाइफ में, बोलने में, लिखने में, एग्जाम्स में, किस तरीके के मिस्टेक्स होते हैं, वो सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद में जो अप्लाइड ग्रामर है, एप्लीकेशन है, tenses, voice, narration, modals, determiners, तो इस तरीके के जो मतलब other than parts of speech, मतलब जो हमारे ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स या ग्रामर का एप्लीकेशन होता है, उन चैप्टर्स को भी हम डिस्कस करेंगे, इनके भी करेक्ट यूसेस, करेक्ट कॉन्सेप्ट्स, वो सब डिस्कस किया जाएगा डिटेल में। अच्छा, Vocabulary एंड Word Formation जो हमारा सेकंड पार्ट है इस कोर्स का, इसमें हम words in everyday use, मतलब रोज की बोलचाल में या यूज होने वाले वर्ड्स, जैसे words which are used related to weather, weather से related words, words related to human psychology, words related to human personalities, word relate, words related to human relations, words related to places, words related to time, words related to classroom, words related to, uh, picnic spot, words related to science and technology. तो एक मतलब रिच Vocabulary भी आपकी तैयार हो जाएगी जो आपको कंपटीशन में भी हेल्प करेगी और आपकी एवरीडे लाइफ में, आपकी डेली लाइफ में भी आपको हेल्प करेगी कि आप English को इफेक्टिवली समझ पाओ, इफेक्टिवली आप उसके थ्रू अपने को एक्सप्रेस कर पाओ, रिटन में या ओरल में, दोनों तरीके से। तो स्पोकन English या रिटन English में भी आपको मतलब बेटर कमांड आपकी हो जाएगी, ठीक। तो वर्ड्स इन एवरीडे यूज ये आपको सिखाए जाएंगे, उनके यूसेज सिखाए जाएंगे। सिनोनिम्स, ऑब्वियसली बात है Vocabulary में सिनोनिम्स तो होंगे ही होंगे। स्पेलिंग्स हैं, करेक्ट स्पेलिंग्स, ठीक है, स्पेलिंग के क्या कॉन्सेप्ट्स होते हैं, किस तरीके से स्पेलिंग्स चेंज होती हैं, ये सब उसमें सिखाया जाएगा। इडियम्स एंड फ्रेजेस, अल्यूजन्स, ठीक है। लैंग्वेज में क्या होता है, काफी ऐसे वर्ड्स होते हैं जो माइथोलॉजी से लिए गए होते हैं या जो किसी ग्रेट ऑथर के लिटरेचर से लिए गए होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के जो अल्यूजन्स हैं जो लैंग्वेज में यूज होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं आपको अगर एक बताऊं, पेनेलोपीज वेब, ये एक इडियम है, ठीक है। तो ये जैसे हमने जो लिखा है ना पेनेलोपीज वेब, तो ये क्या है कि एक ग्रीक माइथोलॉजी में एक लेडी थी, पेनेलोपी उनका नाम था, ठीक है। और जो ट्रोजन वॉर थी उसका जो हीरो था उलिसेस शायद, जो वापस आया, उसकी वाइफ थी, ठीक है। तो ये उनसे रिलेटेड एक कहानी है, मतलब ये एक इडियम है। वैसे तो काफी ऐसे इडियम है English में, अकिलीज हील है, ठीक है, कट गॉर्डियन नॉट है, ठीक है, और हरक्यूलियन टास्क है। तो ऐसे जो लिटरेरी एल्यूजन्स हमारी लैंग्वेज में बोलचाल में यूज होते हैं, अक्सर आप कोई कहानी पढ़ रहे हैं या कोई न्यूज़पेपर आर्टिकल पढ़ रहे हैं तो उसमें अक्सर अल्यूजन्स यूज होते हैं। अच्छा, वो जो होते हैं उनके बारे में अगर हमें जानकारी ना हो तो पूरा कॉन्टेक्स्ट ही हम नहीं समझ पाते कि क्या कह दिया गया। तो इस तरीके के जो लैंग्वेज में, एवरीडे लैंग्वेज में लिटरेरी एल्यूजन्स यूज होते हैं, ठीक है, वो सारे आपके साथ में डिस्कस किए जाएंगे, आपको सिखाए जाएंगे। Affixes and root words. Affixes का मतलब होता है प्रीफिक्स एंड सफिक्स, मतलब रूट वर्ड में जो हम ऐड करते हैं उन्हें हम कहते हैं अफिक्सेस। प्रीफिक्सेस और सफिक्सेस जो होते हैं उनको अफिक्सेस कहा जाता है, ठीक है। तो जो रूट वर्ड्स हैं, अफिक्सेस हैं, ये सब भी आपको Vocabulary सेक्शन में कवर किए जाएंगे।
उसके बाद में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में क्या होगा, जो मैं आप लोगों को कहता हूं कि स्कूल कॉलेज में जो प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स पढ़ाई जाती हैं, ठीक है, आप उनको पढ़ें। जैसे सेवन्थ एट्थ में, नाइन्थ टेंथ में क्या होता है, नाइन्थ टेंथ में तो लोग लगता है एनसीईआरटी की ही बुक्स यूज करते हैं, लेकिन जो सेवन्थ एट्थ में होता है ना, डिफरेंट प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स स्कूल्स में बच्चों को पढ़ाई जाती हैं। वो जो बुक्स होती हैं specially those reader reader books जिसमें स्टोरीज और पोएम्स होती हैं, वो काफी अच्छी होती हैं। अगर हम उनको अच्छे से पढ़ पाए या कोई हमें उन्हें अच्छे से पढ़ाए और समझाए तो हमारी लैंग्वेज जो है वो श्योर शॉट इंप्रूव होगी और हमें एक बहुत अच्छा फाउंडेशन English को तैयार करने का मिलेगा और हमारी जो लैंग्वेज मतलब नॉलेज होगी वो लाइफ लॉन्ग होगी और वो हमें ऑल लाइफ मदद करेगी खुद को भी बेहतर करने में और जो हमारे घर में मतलब लोग हैं जो हम पे डिपेंडेंट हैं या जो जिनको हम सिखा सकते हैं, जो हमसे सीख सकते हैं, हम उनको भी बेटर अंडरस्टैंडिंग अपनी जो है उनके साथ शेयर कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, टेक्स्ट बुक्स, एक सेवंथ स्टैंडर्ड की और एक एट्थ स्टैंडर्ड की टेक्स्ट बुक्स। तो उन टेक्स्ट बुक्स में जो स्टोरीज होती हैं, पोएम्स होती हैं, वो आपको पढ़ाई जाएंगी, उनको समझाई जाएंगी, उनमें इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स फ्रेजेस होते हैं, ठीक है, वो आपको हाईलाइट करवाए जाएंगे। उसके बाद में उन चैप्टर्स के एंड में जो एक्सरसाइजेस होती हैं वो काफी अच्छी एक्सरसाइजेस होती हैं, बट दिक्कत ये होती है कि उन बुक्स में उनके आंसर नहीं दिए होते। कई बार आप लोग उन बुक्स को खरीद भी लेते हैं, कई बार उनको समझने में मुश्किल होती है, कई बार उनकी एक्सरसाइजेस तो बच्चे जनरली नहीं कर पाते हैं। तो यू रेस्ट अश्योर्ड कि वो आपको बड़े अच्छे तरीके से पोएम्स और बड़े अच्छे तरीके से स्टोरीज आपको समझाई भी जाएंगी, रीडिंग लाइव लाइफ टाइम में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपका प्रैक्टिस करवाया जाएगा और at the end of the chapter जो भी उसकी एक्सरसाइजेस होंगी वो सारी एक्सरसाइजेस आपको करवाई जाएंगी, आपको अच्छे से समझाई जाएंगी, ठीक है, जिससे कि लैंग्वेज को आप समझ पाए, एक्चुअली याद ना करना पड़े। वो आपका मतलब एक कहते हैं ना क्या नाम, इंस्टिंक्ट्स डेवलप हो जाए लैंग्वेज को लेकर, एक नेचुरल मतलब एबिलिटी आपके अंदर डेवलप हो जाए, ना कि आपको फोर्सफुली उसको याद रखना पड़े, जबरदस्ती याद रखना पड़े, ठीक है। अच्छा, टेक्स्ट बुक्स मेनली हमारा फोकस होगा टेक्स्ट बुक्स, क्योंकि वो कंप्लीट लैंग्वेज SYLLABUS कवर कर लेती हैं, क्योंकि उसमें जो स्टोरीज होती है ना वो डिफरेंट बैकग्राउंड्स की होती हैं। मान लीजिए कोई एक स्टोरी है रशियन ऑथर की, कोई एक स्टोरी है ब्रिटिश ऑथर की, कोई एक अमेरिकन ऑथर की, इंडियन ऑथर की, ठीक है, कोई एक स्टोरी ह्यूमन रिलेशन से रिलेटेड है, कोई एक स्टोरी साइंस से रिलेटेड है, तो उसमें क्या होता है सारा कवर हो जाता है। तो हमारा मेन फोकस टेक्स्ट बुक्स पे ही होगा। उसके अलावा मतलब बिसाइड्स दैट हम जैसे पोएम्स हैं, फेमस पोएम्स हैं, फेमस एसेज हैं, या फेमस शॉर्ट स्टोरीज हैं, ठीक है, या फेमस एक्सर्प्ट्स हैं, मान लीजिए महाभारत है, ठीक है, या मान लीजिए जैसे होमर की इलियड है, ठीक है, या द पैराडाइज लॉस्ट है, या सपोज शेक्सपियर का कोई ड्रामा है, ठीक है, तो उसका जो मतलब एक्सर्प्ट्स, जो फेमस एक्सर्प्ट्स हैं वो हम उठा के आपके साथ में आपको प्रैक्टिस करवाएंगे, उनको समझाएंगे, जिससे आपकी लैंग्वेज की जो अंडरस्टैंडिंग है वो और भी ब्रॉड हो, बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। वो आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। ये जब आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे तो इनका आपको पीडीएफ अवेल करवाया जाएगा और लाइव टाइम में हम उसको आपके साथ में डिस्कस करेंगे। उस पीडीएफ का प्रिंट वगैरह निकाल लेंगे और लाइव टाइम में आपको समझाया जाएगा कि भाई ये स्टोरी यहाँ से स्टार्ट हो रही है, उसका क्या क्या मीनिंग है और क्या क्या उसके मतलब कॉन्टेक्स्ट है, वो सारे उस समय क्लियर करवाए जाएंगे, ठीक है। टेक्स्ट बुक जो है वो आपको हम बता देंगे कि इस पब्लिकेशन की टेक्स्ट बुक आपको लेनी है, आप उसको अमेजन या फ्लिपकार्ट या कहीं से भी अपना जहां से भी आप कर सकते हैं उसको अरेंज कर लेंगे, ठीक है। तो टेक्स्ट बुक्स तो आपको खरीदनी ही पड़ेंगी, बाकी जो पोएम्स हैं, एसेज हैं, शॉर्ट स्टोरीज हैं, फेमस एक्सर्प्ट्स हैं, ये जो हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे इनके हम आपको पीडीएफ अवेल करवा देंगे, इनके लिए आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मतलब एक तरीके से हमारा SYLLABUS हो गया। इस, इस तरीके से हम आपकी लैंग्वेज को या आपके English को मतलब तैयार करेंगे, जिससे कि आपको ग्रामर भी क्लियर हो, ग्रामर के टर्म्स क्या हैं, ग्रामर के करेक्ट यूसेस क्या हैं, ठीक है, उनमें भी कोई कंफ्यूजन ना हो। बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें, इतना ज्यादा लोग परेशान रहते हैं, ठीक है। आई के साथ में एम आ गया, आई के साथ में हैव आ गया, पास्ट टेंस, पास्ट टेंस में गए तो आई के साथ में वॉज आ गया। अभी छोटी छोटी चीजें बच्चों को बड़ा परेशान करती हैं, ठीक है। कि अच्छा होता क्या है कि it seems a very easy question, ये पूछना बहुत आसान क्वेश्चन होता है कि आई के साथ में प्रेजेंट टेंस में हमने हैव लिखा प्लुरल वर्ब, तो हमने पास्ट टेंस में वॉज क्यों लिखा, सिंगुलर वर्ब, वर क्यों नहीं लिख दिया, ठीक है। एक्चुअल में ये समझना बहुत आसान है, आपका क्वेश्चन बहुत आसान है, बट इसका आंसर उतना आसान नहीं है। आंसर समझने के लिए ना आपको पहले नाउन क्लियर करना पड़ेगा, प्रोनाउन क्लियर करना पड़ेगा। फिर नाउन प्रोनाउन के जैसे एट्रीब्यूट्स होते हैं, ठीक है, नंबर है, जेंडर है, केस है, पर्सन है, पहले आपको वो समझने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद में जो वर्ब के अपने एट्रीब्यूट्स होते हैं, जैसे वर्ब जो होती है, verb expresses state of the action, verb expresses the mood, verb expresses number of the person that is used with, verb expresses the person of the person. तो, uh, मतलब पर्सन का मतलब होता है फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, नाउन या प्रोनाउन का एक एट्रीब्यूट होता है, we call it person, first second third. तो जब आप इतने बेहतर तरीके से लैंग्वेज को बेसिक से समझते हो तो ये क्वेश्चंस बहुत आसानी तरीके से बच्चों को समझाए जा सकते हैं। कुल मिला के मैं केवल आपको एग्जांपल दे रहा हूं कि all things from basic to advance will be covered, okay. अब देखिए इसके अलावा कुछ कॉम्प्लीमेंट्री भी SYLLABUS में होगा, मतलब मेन हमारे एस्पेक्ट्स वही हैं, grammar and uses and correct uses, ठीक है, Grammar Concepts एंड Usage हो गया, Vocabulary एंड Word Formation हो गया। Word Formation में जैसे कि हम एक वर्ड से दूसरा वर्ड कैसे बनाते हैं, नाउन्स को कैसे एडजेक्टिव में, एडजेक्टिव को कैसे नाउन्स में कन्वर्ट करते हैं, वर्ब को कैसे एडजेक्टिव में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, या सफिक्स अफिक्स ऐड करके हम किस तरीके से वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच चेंज कर सकते हैं, उसका मीनिंग चेंज कर सकते हैं, वो सब उसमें आपको डिटेल में सिखाया जाएगा। उसके अलावा कुछ कॉम्प्लीमेंट्री SYLLABUS भी है अदर बिसाइड्स दैट। प्रोनाउंसिएशन की क्लासेस भी आपको मिलेंगी, जो वर्ड्स समटाइम पीपल मिसप्रोनाउंस्ड, ठीक है, गलत तरीके से उनको प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है, उनके लेक्चर भी आपको मिलेंगे, ठीक है। It will boost your confidence, ठीक।
पंक्चुएशन मार्क्स के यूजेस, ये भी आपको इसी SYLLABUS में कवर किए जाएंगे। डिस्क्रिप्टिव English जो है ये भी आपको इसी बैच में कवर किया जाएगा। डिस्क्रिप्टिव English में आपका जैसे लेटर राइटिंग हो गया, पैराग्राफ राइटिंग हो गया, एप्लीकेशन राइटिंग हो गया, ये सब, ठीक है। Test and competitions, regular test and competitions होंगे आपके असेसमेंट के लिए, and other learning activities, live classes, doubt classes, इस तरीके की लर्निंग एक्टिविटीज भी होंगी आपके साथ। लर्निंग एक्टिविटीज जब भी हुआ करेंगी तो सैटरडे को ही होंगी, ठीक है। अच्छा, चूंकि ये SYLLABUS बहुत वास्ट है, ठीक है, and I can't handle it on my own, मैं अपने आप इसको पूरा हैंडल नहीं कर सकता, ठीक है, बहुत वास्ट SYLLABUS है। और फिर एक टीचर पूरे SYLLABUS को जस्टिफाई नहीं कर सकता, ऑल एस्पेक्ट्स को आप जस्टिफाई भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके लिए क्या है कि ये जो पर्टिकुलर बैच है, अभी तक आप जानते हैं कि हमारे एप्लीकेशन पे, हमारे यूट्यूब चैनल पे मैं I am the single person who teaches, ठीक है, मैं अकेले ही पढ़ाता हूँ और कोई नहीं पढ़ाता है। Though we have got a team that helps me, हमारे साथ एक टीम है जो हमें हेल्प करती है, ठीक है, लेकिन वो सब बैक एंड में रहते हैं, वो आपको कभी सामने नजर नहीं आते हैं, बोर्ड पे नजर नहीं आते, आपको कभी नजर नहीं आते, ठीक है। लेकिन ये जो बैच है, चूंकि इसका SYLLABUS बहुत वास्ट है और मैं चाहता हूं बच्चों को ना एक्सक्लूसिव सीखने को मिले, एक्सक्लूसिव मतलब मेरे एक्सपर्टीज जो है वो मैं आपको सिखाऊं, और मुझे लगता है कि कोई ऐसा एस्पेक्ट है लैंग्वेज का जो मुझसे बेहतर कोई दूसरा आपको सिखा लेगा, तो मैं उनको मौका दे रहा हूं कि वो आपको सिखाएंगे। तो ये जो आपका बैच है इसमें एक्चुअली आपको थ्री टीचर्स हैं जो आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। मैं, M K Durrani, Durrani sir and miss Sujan Diwan, ठीक है। तो ये सुजन दीवान मैम है, ये आपको English पढ़ाएंगी, और दुरानी सर और मैं, ठीक है। तो बेसिकली देखिए हमने सुपरफिशियली क्या किया, SYLLABUS को इस तरीके से डिवाइड किया है कि जो Grammar Concepts and Usage हैं मैं उनकी क्लासेस लूंगा, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग की क्लासेस भी मैं ही लूंगा, ठीक है। एंड मिसलेनियस, मिसलेनियस का मतलब एनीथिंग, क्योंकि ऐसा नहीं कि मैं वोकैब नहीं पढ़ा पाता, मैं वोकैब में मैंने काफी ज्यादा रिसर्च की, वोकैब में अफिक्सेस हैं, सफिक्सेस हैं, इन पे मैंने काफी अच्छे लेक्चर्स मतलब अपनी स्टडी की। लेकिन चूंकि मैं कंपटीशन के लिए जब पढ़ाता हूँ तो वहां पर क्या होता है, हमारे पास जो बच्चे पढ़ने आते हैं जनरली वो ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, और हम उनको लैंग्वेज के वो यूजेस डिस्कस करते हैं जिन पे बेस्ट पेपर में क्वेश्चंस आने होते हैं, जिनसे बच्चों को नंबर मिले, उसका जॉब लगे, ठीक है, और पेपर पास हो जाए। लेकिन English में बहुत सी ऐसी भी चीजें सीखने के लिए आपको हैं जिनसे आपके पेपर में क्वेश्चंस तो नहीं आते। आप एसएससी का एग्जाम देंगे, बैंक का एग्जाम देंगे, तो उस पर बेस्ड आपको क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर हम एग्जाम को एक साइड कर दें कि भाई हमें एग्जाम देने के लिए English सीखनी नहीं है, हमें तो English इसलिए सीखनी है कि हम इसका सही यूज करना सीख पाए, हम अच्छी अच्छी किताबें पढ़ पाए, हम English में बातचीत कर पाए, हम English को सही तरीके से एक्सप्रेस कर पाए, अंडरस्टैंड कर पाए। अगर इस पर्पज के लिए आप English सीखना चाहते हैं, then I have got a lot to teach you. Figure of speech हो गए, ठीक है। आई यूज टू टीच, मैं पढ़ाया करता था जब मैं एकेडमिक के लिए English पढ़ाता था तो मैं पढ़ाता था, सारी चीजें काफी डिटेल में पढ़ाता था, ठीक है। सिंथेसिस, ट्रांसफॉर्मेशन, मैं सारी चीजें पढ़ाता था। लेकिन कंपटीशन के SYLLABUS में क्योंकि उन पे बेस्ड क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है, तो हम उनको कभी डिस्कस नहीं करते थे। लेकिन इस बैच में मैं सारी चीजें, ठीक है, all aspects of the language that I can teach you very well, मैं वो सारे पढ़ाऊंगा। क्योंकि जब हम कंपटीशन के बैचेस बनाते हैं, जैसे हमारे एनकॉम बैचेस होते हैं, उनमें एक लिमिट होती है कि आपको बच्चे को कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाना है और इस तरीके से तैयार करना है कि ये एग्जामिनेशन में जाए तो वहां पे इसको कोई कंफ्यूजन ना हो क्वेश्चंस को समझने में, ये क्वेश्चंस को समझ ले, आंसर कर ले, इसकी जॉब लग जाए, ठीक है। अच्छा, कंपटीशन का SYLLABUS भी काफी कम होता है, मतलब लिमिटेड SYLLABUS होता है। अगर बच्चा तीन चार महीने तमीज से पढ़ ले और उसको पढ़ा दिया जाए तो उससे पेपर उसके पास हो जाते हैं, उसको कभी उस सब्जेक्ट में दिक्कत होती नहीं है। वो अलग बात है कि बच्चे कई बार मन से पढ़ते नहीं है, टीचर्स कई बार एफिशिएंटली या इफेक्टिवली पढ़ा नहीं पाते हैं, तो वो चार महीने में होने वाला काम चार चार साल में भी नहीं हो पाता, वो खैर अलग की बातें हैं। लेकिन ये जो हमारा बैच है ना, ये केवल कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, ये लैंग्वेज सिखाने के लिए, आपको आपको English क्या है वो रियलाइज करवाने के लिए, फील करवाने के लिए है। तो इसमें मैं आपको ना English में बहुत सी ऐसी चीजें पढ़ाता हुआ भी मिलूंगा जो आपने कभी मुझसे यूट्यूब पर या मुझसे कभी लाइव बैचेस में नहीं पढ़ी होंगी, ठीक है। क्योंकि अभी तक मैं केवल कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से English को डील करता था, तो वो बहुत सी चीजें जो मैं कभी आपके साथ मुझे लगा नहीं कि जरूरी है डिस्कस करना, तो मैं उनको नहीं करता था, लेकिन इसमें सारी चीजें डिस्कस की जाएंगी। तो ये जो मिसलेनियस है ना, मिसलेनियस का मतलब यही है। उसके बाद में दुरानी सर जो है वो आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस वो करवाएंगे आपको। और प्रोनाउंसिएशन जो है ऑब्वियसली बात है, ऑब्वियसली है कि मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वो पढ़ा रहे हैं तो प्रोनाउंसिएशन भी फिर उन्हीं को डील करना है, तो जो प्रोनाउंसिएशन की आपकी क्लासेस होंगी वो भी दुरानी सर ही मतलब लेंगे, ठीक है। अच्छा, मैम क्या करेंगी, जो सुजैन दीवान मैम है, ये आपको Vocabulary ये प्रिपेयर कराएंगे, ठीक है। Word Formation जो है, अफिक्सेस सफिक्सेस का यूज वो आपको सिखाएंगे, स्पेलिंग्स हैं एंड पंक्चुएशन है। ये मतलब एक तरीके से हमने इस तरीके से डिवाइड कर दिया। बाकी क्या है कि मैं हो सकता है आपको यहाँ पर भी इंटरफेयर करता हुआ कुछ मिल जाऊं, ठीक है, हो सकता है। देखिए मेरी कुछ फेवरेट पोएम्स हैं, मेरी कुछ फेवरेट शॉर्ट स्टोरीज हैं, मुझे बड़ी पसंद है, ठीक है। अच्छा, लिटरेचर जो होता है ना, हर कोई पढ़ा नहीं पाता। लिटरेचर तो मीनिंग बताना नहीं होता कि आपने लाइन पढ़ी, मीनिंग बता दिया, मीनिंग बता दिया। जब आप कोई पोएम पढ़ाते हैं, ठीक है, तो पोएम पढ़ाने का मतलब ये नहीं कि आप उसके वर्ड के मीनिंग बताते चले गए, ठीक है। पोएम तो मतलब एक भाव होती है, सेंस होती है कि जिसने पोएम लिखी है उस पोएट ने उस मतलब वो एक सेंटेंस के थ्रू बहुत कुछ कहना चाहता है, ठीक है, लाइफ से रिलेटेड, नेचर से रिलेटेड, जनरल सर्कमस्टांसेस से रिलेटेड। तो लिटरेचर पढ़ाना दैट इज एन आर्ट, वो एक कला है, सब में नहीं होती। आपको English आती है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी को पोएम पढ़ा लोगे, आप किसी को पोएम सिखा दोगे, ठीक है। आपको English आती है तो इसका मतलब ये भी नहीं कि आप साकी की शॉर्ट स्टोरी बच्चों को समझा दोगे। आपको English आती है तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप किसी को ओ हेनरी की स्टोरी समझा दोगे, ठीक है। नहीं, उसके लिए तो आपको ह्यूमन रिलेशंस, ह्यूमन वैल्यूज, ठीक है, general knowledge of the world बड़ी जबरदस्त होनी चाहिए, तब लिटरेचर सीखने का फायदा है। लिटरेचर केवल ये नहीं कि सेंटेंस बाय सेंटेंस उसको ट्रांसलेट किए जा रहे हैं, ट्रांसलेट किए जा रहे हैं, ठीक है। तो मुझे मेरी बहुत सी शॉर्ट स्टोरीज हैं जो मेरी फेवरेट हैं, मेरी पोएम्स हैं काफी जो मुझे पसंद है, मेरी मतलब फेवरेट हैं, ठीक है। तो मैं मतलब आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में भी मैं कुछ क्लासेस जरूर लूंगा, क्योंकि मैं वो आपको सिखाना चाहता हूँ जो मैंने स्टोरीज पढ़ी जिनसे मैं इंस्पायर हूँ, जो पोएम्स मैंने पढ़ी जिनसे मैं इंस्पायर हूँ, वो मैं आपको सिखाऊंगा। बाकी अपना दुरानी सर मेनली मतलब मेनली इसको दुरानी से डील करेंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन को, लेकिन इसमें मैं भी कुछ क्लासेस जरूर अपनी रखूंगा और मेरी जो अपनी फेवरेट मतलब लिटरेचर है या मेरे जो फेवरेट मतलब स्टोरीज हैं, पोएम्स हैं, वो मैं आपको अपने आप ही पढ़ाऊंगा, मैं खुद पढ़ाऊंगा, ठीक है, और आपको रियलाइज करवाऊंगा कि लिटरेचर कितनी ब्यूटीफुल चीज है, ठीक है। अच्छा, Vocabulary पार्ट में मेरा ज्यादा कोई इंटरफेरेंस होगा नहीं वैसे, लेकिन Vocabulary पार्ट में फ्रेजल वर्ब्स हैं, हो सकता है वो मैं आपको डील करता हुआ मिलूंगा, और फ्रेजल वर्ब्स के बाद में मैं आपको Word Formation में भी डील करता हुआ मिलूंगा, ठीक है। Word Formation जो है, ठीक है, और फ्रेजल वर्ब्स हैं, तो ये दो पार्ट हैं वोकैब के भी जिनमें मैं आपको मिलूंगा, ठीक है, ये मैं डील करूंगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे ये मिसलेनियस अपने पार्ट में लिख दिया है। बाकी Grammar Concepts and Usages हैं, मैं ही डील करूंगा कंप्लीटली, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है, मैं ही डील करूंगा कंप्लीटली, ठीक है। तो कुल मिला के ये कि इसमें लगभग आप मान के चलें कि अराउंड 60% SYLLABUS जो है वो मैं डील कर रहा हूँ इस बैच का, ठीक है, और 40% में मैम और सर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया कि भाई SYLLABUS क्या है और टीम क्या है टीचर्स की जो आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। अब थोड़े से बैच के बारे में ऑडिट देखिए, ये जो बैच है इसकी जो लाइव क्लासेस होंगी, चूंकि ये लाइव बैच है, ठीक है, तो इसमें लाइव लेक्चर्स भी हुआ करेंगे लाइव टाइम में, आ, फायदा तभी है, ठीक। तो लाइव लेक्चर्स का इसका टाइम जो होगा ना वो 5 टू 6 PM होगा, मंडे टू फ्राइडे। तो ये जो बैच है इसकी लाइव क्लासेस हुआ करेंगे 5 to 6 PM Monday to Friday, ठीक है। अच्छा, लर्निंग एक्टिविटीज जो भी होंगी वो मंडे टू फ्राइडे में नहीं होंगी। मंडे टू फ्राइडे का जो हमारा टाइम रहेगा वो डेडिकेटेड मतलब मेन SYLLABUS को डिस्कस करने के लिए या पढ़ाने के लिए रहेगा। लर्निंग एक्टिविटीज जैसे हैं, सपोज कोई ऑनलाइन क्यूज हम आप क्विज आपके साथ में करना चाहते हैं, कोई कंपटीशन करना चाहते हैं, ठीक है, या कोई प्रैक्टिस आपको करवानी है, तो लर्निंग एक्टिविटीज जो, जो भी हुआ करेंगी वो सैटरडेज को होंगी, ठीक है। अच्छा, सैटरडे का टाइम हो सकता है कि 5 टू 6 PM ना होके अर्ली इन द मॉर्निंग या आफ्टरनून का हो, ठीक है। तो बाकी जो आपका रेगुलर टाइम होगा मंडे टू फ्राइडे का वो 5 टू 6 PM ही रहेगा, ठीक है। लेकिन जो सैटरडेज की प्रैक्टिस क्लासेस होंगी या सैटरडेज की जो लर्निंग लर्निंग एक्टिविटीज की क्लासेस होंगी वो अर्ली इन द मॉर्निंग या फिर आफ्टरनून में हो सकती है, मतलब इवनिंग में तो आप मान के चलेंगे नहीं ही होंगी, ठीक है। अच्छा, इस बैच के जो लाइव लेक्चर्स की ड्यूरेशन है, I think that is that is enough, 6 months is enough, ठीक है। और हो सकता है जरूरत पड़ने पर हम एक दो मंथ अगर हमें लगा कि नहीं हमें और भी कुछ आपको सिखाना है और अभी टाइम खत्म नहीं हुआ, ठीक है, तो हम आपको उसको और कैरी कर देंगे। मतलब 6 मंथ इज फिक्स्ड कि लाइव लेक्चर्स आपके 6 मंथ तक चलेंगे, ये तो कंफर्म है, ठीक है। और हो सकता है हमें एक जरूरत पड़ी तो एक दो महीने और भी बढ़ा देंगे, ठीक है। बैच की वैलिडिटी 12 मंथ्स की है, मतलब 6 मंथ्स तो आपको लाइव क्लासेस ही मिलेंगी, लाइव लेक्चर्स ही आपके चलते रहेंगे। फिर उसके बाद में 6 मंथ्स का SYLLABUS भी काफी ज्यादा हो जाता है, तो हम आपको 6 मंथ्स की ना वैलिडिटी और देंगे, मतलब बैच की वैलिडिटी 1 ईयर होगी, जिससे कि आप अपनी प्रीवियस क्लासेस को जरूरत पड़ने पे सही तरीके से रिवाइज कर पाएं, Notes बनाने तो Notes बना पाएं, ठीक है। अच्छा, इसमें देखिए क्या होगा, जो व्यूज होंगे इस बैच में, मैं आपको बता देता हूं कि हमारे जो एप्लीकेशन है उस पर व्यूज की लिमिट ये होती है 1 + 3, वन ये लाइव व्यू होता है, लाइव टाइम में जो आप देख रहे होते हैं, और फिर जो लाइव लेक्चर होता है उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में थ्री टाइम्स आप और देख सकते हैं, रिवीजन के लिए, Notes बनाने के लिए, इसलिए, ठीक है। तो वही इस बैच में भी होगा कि जो आपको व्यूज मिलेंगे वो होंगे वन प्लस थ्री। वन हो गया लाइव व्यू हर एक लेक्चर का, और थ्री हो गए उसके recorded. After the lecture gets recorded you can watch it thrice more, ठीक है, तीन बार और भी देख सकते हैं। अच्छा, लाइव लेक्चर्स की हमने ड्यूरेशन सिक्स मंथ्स, हमें लगता है कि सिक्स मंथ्स काफी है तो हमने सिक्स मंथ्स रखी है। अच्छा, ये जो बैच की वैलिडिटी ट्वेल्व मंथ्स है, लेकिन इसमें जो कॉम्पिटिशन्स हैं या जो लर्निंग लर्निंग एक्टिविटीज हैं, ठीक है, सैटरडे वगैरह की, वो ईयर लॉन्ग चलेंगी, वो मतलब आपके बारह महीने ही चलती रहेंगी। लर्निंग एक्टिविटीज ऐसा नहीं है कि सिक्स मंथ्स के बाद में स्टॉप हो जाएंगी। लर्निंग एक्टिविटीज हैं, प्रैक्टिस क्लासेस हैं, डाउट क्लासेस हैं, ठीक है, वो सैटरडे वाली जो वो आपकी चलती रहेंगी, वो स्टॉप नहीं होंगी, वो वन ईयर आपकी जब तक कोर्स वैलिडिटी है तब तक कंटिन्यू रहेंगी लाइफ टाइम में भी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में जो फीस है बैच की, वो हमने मतलब सिचुएशंस को, प्रेजेंट सिचुएशंस को देखते हुए या मतलब फर्स्ट टाइम चूंकि हम इस बैच को लॉन्च कर रहे हैं, ये सब देखते हुए हमने काफी मतलब रीजनेबल रखी है, ओनली फाइव थाउजेंड। तो इसकी जो फीस है बैच की वो फाइव थाउजेंड है, ठीक है। फिर आप देख रहे होंगे यहाँ पे स्टार के साथ में थ्री थाउजेंड भी लिखा हुआ है, तो मैं आपको बता देता हूँ फाइव थाउजेंड थ्री थाउजेंड क्या है। एक्चुअली ये थ्री थाउजेंड फीस उन बच्चों के लिए जो हमसे कभी पहले पढ़ चुके हैं। मतलब सपोज कोई बच्चा हमारे एनकॉम ए, एनकॉम बी, एनकॉम सी, एनकॉम डी किसी बैच में अगर एनरोल्ड रहा है, ठीक है, तो अगर कोई बच्चा हमारे किसी एनकॉम बैच में एनरोल्ड रहा है, आ, अभी एनकॉम जे बैच चल रहा है, तो ए से लेके जे तक किसी भी बैच में अगर कोई बच्चा एनरोल्ड रहा है वो, या जो हमारे मुखर्जी नगर सेंटर पे मतलब जो हमारे क्लासरूम बैचेस में बच्चे एनरोल्ड थे, अगर वो, ठीक है, इस बैच को ज्वाइन करते हैं तो उनको फाइव थाउजेंड नहीं, उनको थ्री थाउजेंड ही फीस पे करनी है, because they have already paid us, वो हमें पहले ही पे कर चुके हैं, ठीक है। तो I have got a bit concession for them, उनके लिए थोड़ा सा कंसेशन है। तो ये थ्री थाउजेंड फीस जो है ये उन बच्चों के लिए है जो हमारे किसी बैच में, एनकॉम बैच में, जो हमारे एप्लीकेशन पे एनकॉम बैच है ए टू जे, ठीक है, एनकॉम ए टू एनकॉम जे, इनमें से किसी भी बैच में एनरोल्ड कोई बच्चा है वो, या फिर जो हमारे मतलब क्लासरूम बैचेस हैं मुखर्जी नगर के, ठीक है, उनमें एनरोल्ड कोई भी बच्चा अगर वो एडमिशन लेता है इस बैच में तो उसकी फीस ओनली थ्री थाउजेंड है, वो थ्री थाउजेंड में ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एक और भी है, अगर मान लीजिए आप अपने बच्चे को, मान लीजिए आपके बच्चे हैं, ठीक है, सेवन्थ एट्थ या नाइन्थ टेंथ में पढ़ते हैं, या आपके छोटे भाई बहन हैं, या आपका मतलब नियर डियर में कोई भी ऐसा है बच्चा जिसको आप चाहते हो कि उसकी English बेहतर तैयार हो, अच्छी मतलब उसको स्टार्टिंग से English का मतलब अच्छी एजुकेशन उसको मिले, तो अगर आप उसको इस बैच में ज्वाइन करवाते हैं, ठीक है, तो भी आप उसको थ्री थाउजेंड में करवा सकते हैं। उसके लिए आपको बस ये करना है कि उस बच्चे का ना एडमिट कार्ड स्कूल का है जो वो हमें WhatsApp करके भेजना है। तो ये एक तरीके से जो हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थ्री थाउजेंड फीस है, ठीक है, या फिर जो अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा बच्चा जो मतलब स्कूल में पढ़ता है, मतलब जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं और अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, मतलब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक में जो है, मतलब जो कॉलेज में पहुंच गए एंड ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट हैं उनके लिए नहीं है, ठीक है। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो अप टू ट्वेल्थ लेवल अपना अभी पढ़ रहे हैं उनके लिए फीस थ्री थाउजेंड है। या कोई भी हमारा ओल्ड स्टूडेंट्स जो हमारे एनकॉम बैचेस में या फिर हमारे मुखर्जी नगर सेंटर पे कभी एनरोल्ड रहा, उसके लिए भी थ्री थाउजेंड फीस है। इनको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। अगर हमारा कोई ओल्ड स्टूडेंट्स है तो उसको अपनी जो रिसिप्ट है, फी रिसिप्ट है वो, या फिर उसको अपना आई कार्ड हमें भेजना है, ठीक है, WhatsApp पर, और हम उसको एक पेमेंट लिंक भेजेंगे और उस पेमेंट लिंक के थ्रू उसको पेमेंट करनी है और वो पेमेंट लिंक थ्री थाउजेंड का पेमेंट का होगा, ठीक है। या फिर कोई बच्चा जो आप अप टू ट्वेल्थ लेवल किसी पढ़ता है, किसी क्लास में, सेवन्थ में, एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में, ठीक है, इलेवेंथ या ट्वेल्थ में, किसी में भी है, ठीक है, आपके अपने बच्चे हैं या आपके छोटे भाई बहन हैं या आपके मतलब नियर एंड डियर में से कोई भी है और आप चाहते हैं उसको कि अच्छी उसको English की एजुकेशन मिले, इसलिए आप उसको अगर ये बैच ज्वाइन करवाना चाहते हैं तो आप उसकी हमें आई कार्ड जो स्कूल का होता है वो भेजें, ठीक है। स्कूल का आई कार्ड हमें भेजेंगे तो उसी मैसेज में, उसी WhatsApp मैसेज में हम आपके साथ एक लिंक शेयर कर लेंगे, ठीक है, और आप उस लिंक के थ्रू पेमेंट करें सिक्स थ्री थाउजेंड की, ठीक है। अच्छा, अगर आप हमारा जो एप्लीकेशन है उसके थ्रू पेमेंट करेंगे तो उस पर डिफॉल्ट पेमेंट फाइव थाउजेंड ही है, आपको वहां से फाइव थाउजेंड की ही पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। आ, एक छोटी सी बात मैं और बता देता हूँ, जो स्कूल कॉलेज के बच्चे हैं, जो हमारे स्कूल कॉलेज के बच्चे हैं, ठीक है, जो स्कूल गोवर्स हैं अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, उनकी तो फीस हर हालत में थ्री थाउजेंड ही रहेगी, ठीक है। लेकिन जो हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जिनको हम थ्री थाउजेंड फीस बता रहे हैं, ठीक है, उनको मैं एक छोटी सी बात और बताता हूँ। ये जो पूरा SYLLABUS है ना, इसमें अभी एक पार्ट और भी है जो मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया। <clears throat> जितने भी हमारे यूट्यूब वीडियोज हैं फिफ्टींथ अगस्त से पहले पहले, मतलब आज फिफ्टींथ अगस्त है, आज तक आज तक हमने यूट्यूब पे जितने भी वीडियोज अपलोड किए हैं या लाइव सेशंस लिए हैं यूट्यूब पे, जितने भी, हमें लगता है कि मोर देन वन हंड्रेड वीडियोस हमारे हैं, ठीक है। तो जो यूट्यूब वीडियोस है ना, उनका भी हम रिवीजन क्लासेस कंटिन्यू करेंगे। रिवीजन क्लासेस, देखिए मैं आपको बताता हूं है क्या, कि जैसे हमने यूट्यूब पे काफी पढ़ाया, काफी कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं, अच्छे कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं, एक्सक्लूसिव कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं, ठीक है, लेकिन उन पे बेस्ड डाउट्स आपके, उनसे रिलेटेड जो आपके डाउट्स हैं वो उनसे रिलेटेड प्रैक्टिस नहीं है यूट्यूब पे, मतलब ऐसा हो नहीं पाता, तो इसलिए है भी नहीं, ठीक है। लेकिन अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये मतलब ऐसा नहीं कि मैं लॉकडाउन के पीरियड से ही उसके बाद में मैंने काम करना इस पर शुरू कर दिया था कि मैंने जितना भी कंटेंट आपको यूट्यूब पे पढ़ाया है उस सारे कंटेंट से रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस, उस सारे कंटेंट से रिलेटेड डाउट सेशंस आपके होंगे, ठीक है, लाइफ टाइम में होंगे, ठीक। अच्छा, ये उन्हीं बच्चों को अवेल होगा जो इस बैच को इस फीस में ज्वाइन करेंगे। तो अगर आप हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं, किसी बैच में एनरोल्ड रहे हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप जो हमारे यूट्यूब पे वीडियोस हैं, जितने भी वीडियोस हैं, अगर आप उन यूट्यूब वीडियोस की प्रैक्टिस क्लासेस या उन यूट्यूब वीडियोस की डाउट सेशंस को अटेंड करना चाहते हैं, तो मैं आपसे कहूंगा आप थ्री थाउजेंड में एडमिशन ना लें, फिर आप फाइव थाउजेंड के थ्रू ही एडमिशन लें, ठीक है। क्योंकि ये जो देखिए, जो स्कूल कॉलेज के बच्चे होते हैं उनके लिए जो हमने यूट्यूब पे पढ़ाया है कंटेंट वो काफ़ी ज़्यादा है, तो उनको तो उसको देने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है, क्योंकि यूट्यूब पे जो हमने SYLLABUS पढ़ाया है, यूट्यूब पे जो हमने कंटेंट पढ़ाया है वो बहुत हाई लेवल का है, वो स्कूल के बच्चों के लिए ठीक नहीं है। स्कूल के बच्चों के लिए बैच ठीक है, ठीक है, उनके लिए ASEC FOUNDATION सूटेबल है, प्रॉपर है, जरूरत भी है उनके लिए, जरूरी है उनके लिए, ठीक है, कि वो पढ़ें English अपनी स्टार्टिंग से अच्छी करें, जिससे उनको बाद में जाके प्रॉब्लम्स ना फेस करनी पड़े, ठीक है। लेकिन वो जो हमने यूट्यूब पे कंटेंट पढ़ाया है वो बहुत ऊंचे दर्जे का है, ठीक है, वो उनके लिए जरूरी नहीं है। तो जो बच्चे फाइव थाउजेंड में इस बैच को ज्वाइन करेंगे, चाहे वो नए स्टूडेंट्स हैं चाहे हमारे पुराने स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनको सबको एक एडिशनल पैकेज भी मिलेगा। वो क्या होगा, वो उनको मिलेगा कि जो हमारे यूट्यूब पे जितने वीडियोस हैं उनसे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस। अब बिलीव कीजिए, जो मैं आपको पढ़ाता हूं, जैसे अभी मैंने लास्ट दो या तीन महीने में जो भी यूट्यूब पे सेशंस रखे हैं, लाइव सेशंस या अपलोड वाले वीडियो दिए हैं, उनसे रिलेटेड प्रैक्टिस आपको कहीं नहीं मिलेगी। वो क्योंकि मैंने खुद ही तैयार किए उनके क्वेश्चंस, तो कहीं पर है नहीं। जब वो कॉन्सेप्ट्स नहीं मिलेंगे तो उनकी प्रैक्टिस भी नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन मैंने उनकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस तैयार कर रखे हैं, ठीक है, तो हम उनको भी लाइफ टाइम में आपके साथ में स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि जो हमारा यूट्यूब कंटेंट है, जितना भी आज तक हमने डिस्कस किया फिफ्टीन अगस्त से पहले पहले, ठीक है, उससे रिलेटेड प्रैक्टिस, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो फिर वो जो आपको मतलब एक कंसेशन मिल रहा था टू थाउजेंड का, आप उसके चक्कर में ना पड़ें, ठीक है। फिर आप इस बैच को फाइव थाउजेंड के थ्रू ही ज्वाइन करें, क्योंकि वो सेशंस जो हैं वो एक्सक्लूसिव सेशंस हैं और वो इस सिक्स मंथ्स के बाद में स्टार्ट करेंगे, या बीच में मतलब सैटरडे वगैरह को मैं एक्स्ट्रा टाइम में उसको स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन वो केवल उन्हीं बच्चों को अवेल होगा जो ऐप के थ्रू पेमेंट करके इस बैच को ज्वाइन करेंगे। डन। तो ये अपना मतलब छो-, छोटी सी बात है कि ऐसा ना हो कि आप तीन हजार दो हजार रुपये बचाने के चक्कर में उसको ज्वाइन कर लें, फिर इन चीजों से चूक जाएं, ठीक है। तो अगर आप वो हाई लेवल की प्रैक्टिस चाहते हैं, प्रैक्टिस सेट्स चाहते हैं और यूट्यूब पे जो हमने पढ़ाया है उसके डाउट सेशंस चाहते हैं, तो फिर आप इसको फाइव थाउजेंड के थ्रू ही ज्वाइन करें, ठीक है, तभी फायदा है। वैलिडिटी बता दी, फीस आपको हो गई, ड्यूरेशन हो गई लाइव लेक्चर्स की, ठीक है। अच्छा, एक चीज और बता देता हूँ, ये जो यूट्यूब के मैं प्रैक्टिस सेशंस रखूंगा या यूट्यूब पे जो पढ़ाएगा मेरा कंटेंट है उसके जो प्रैक्टिस सेशन है, उसके जो डाउट क्लासेस हैं, उनकी वैलिडिटी ट्वेल्व मंथ्स रहेगी, ठीक है। उनकी वैलिडिटी तब तक रहेगी जब तक कोर्स की वैलिडिटी है, ठीक। अच्छा, WhatsApp नंबर अगर आप कुछ भी हमसे पूछना बताना चाहते हैं, या मान लीजिए आपको ये I card वगैरह हमें अगर भेजने हैं, तो आप इस WhatsApp नंबर पे या इस WhatsApp नंबर पे हमें सेंड कर सकते हैं। या फिर अगर आपको इस बैच से रिलेटेड कोई फर्दर क्वेरी चाहिए तो आप इन दोनों में से किसी एक WhatsApp नंबर पे हमें मतलब WhatsApp मैसेज कर सकते हैं।
Nine eight nine one nine nine one nine five nine, double eight double eight seven eight double eight seven eight, ठीक है। ये हमारे WhatsApp नंबर्स हैं। अच्छा, जिस ऐप पे आपको ये क्लासेस अवेल कराई जाएंगी उस ऐप का नाम है ASEC LIVE, Android App है, तो आप इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एक मैं छोटी सी बात बता देता हूँ, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो क्या करते हैं, हमारे गूगल प्ले स्टोर पे दो ऐप हैं, एक है ASEC English, ठीक है, और एक है ASEC LIVE। तो कई बार बच्चे क्या करते हैं, सबसे पहले वो ASEC English दिखाई पड़ता है, उसी को डाउनलोड कर लेते हैं। आप जो ASEC English है ना उसको डाउनलोड ना करें, वो ऐप हमारा अंडर मेंटेनेंस है, वो अंडर मेंटेनेंस है, उसको अभी इफेक्टिव होने में टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो आप उसको डाउनलोड ना करें, ASEC English को डाउनलोड ना करें, ठीक है, ASEC LIVE को डाउनलोड करें। दोनों में एक तो नाम का ही डिफरेंस हो गया, थोड़ा सा ध्यान दे लेना, बाकी मैं बता देता हूँ। ASEC English का जो लोगो है ना वो व्हाइट है, व्हाइट बैकग्राउंड का लोगो है। ASEC LIVE का जो है ना वो ब्लैक बैकग्राउंड का लोगो है। तो आपको हमारा वो ऐप डाउनलोड करना है जो ब्लैक बैकग्राउंड में है, ASEC LIVE नाम है उसका, ASEC LIVE, ठीक है। और वो ASEC English है, उसको मत डाउनलोड करना, वो ऐप अंडर मतलब मेंटेनेंस है। बच्चे क्या करते हैं, उस ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं, फिर उस पर उनका लॉगिन होता नहीं है, फिर वो उस पर खराब फीडबैक दे रहे हैं, अरे भाई तुम, तुम्हें बताया क्या जा रहा है, तुम कर क्या रहे हो, ठीक है। तो you have to download the app ASEC LIVE, ठीक है, keep it in mind, and it has got black background, उस ऐप को डाउनलोड करना है, ठीक है। क्लासेस जो इस बैच की हैं वो फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगी, फर्स्ट ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। और admissions are open on the app. जैसे आप ASEC LIVE app download करेंगे तो उस पर आपको ये कोर्स जो है वो लिस्टेड है, ऑलरेडी ये कोर्स उस पर लिस्टेड है ASEC FOUNDATION नाम से, ASEC FOUNDATION उस नाम से ये लिस्टेड है ऐप, ठीक है। तो आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, एडमिशन सब स्टार्ट है, ओपन है, ठीक है। अच्छा, once the batch start we will, we will close the admissions, ठीक है। बैच स्टार्ट होने के बाद में एडमिशंस क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। और ये जितना कंसेशन वगैरह का सीन है ये सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो भी कंसेशन है या जो भी एडमिशंस ओपन है ये तब तक ही ओपन है जब तक आपका आ, मतलब लाइव क्लासेस स्टार्ट नहीं हो जाती हैं। लाइव क्लासेस आपकी फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। So you have got two weeks. अच्छा, छोटी सी बात और बता देता हूँ, most of you are most of you are aware about my teaching style and my content and the way I teach. तो मेरे बारे में आपको जानकारी है कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूँ, ठीक है, uh, किस तरीके से चीज़ों को समझाता हूँ, ठीक है। लेकिन ये जो हमारे नए साथी हैं, मतलब, मतलब आपके जो न्यू टीचर्स हैं, जैसे सुजैन दीवान मैम हैं और दुरानी सर हैं, इनसे आपने कभी पढ़ा नहीं होगा, ठीक है। तो इनके हमने क्या किया है कि आपको ना कुछ डेमो वीडियोस को शूट कर लिया है, कुछ डेमो वीडियोस शूट कर लिए हैं, ठीक है। तो जिससे कि आप एडमिशन लेने से पहले एक बार उन टीचर से भी रूबरू हो जाओ और उनके स्टाइल को भी समझ लो, ठीक है।
तो हमने कुछ डेमो वीडियोस अवेल करवा दिए हैं। वो डेमो वीडियोस एक तो हमने यूट्यूब पे ASEC FOUNDATION नाम से प्लेलिस्ट बना दी है, ये वीडियो भी आप उसी प्लेलिस्ट में देखेंगे, ठीक है। तो वो जो ASEC FOUNDATION प्लेलिस्ट है उसमें ही मैं हमने कुछ और डेमो वीडियोस हैं वो अपलोड कर दिए हैं या कर देंगे, ठीक है, जल्दी ही। तो आप दुरानी सर और सुजैन मैम का टीचिंग स्टाइल क्या है, किस तरीके से वो कम्युनिकेट करते हैं, उनका अपना खुद का English कम्युनिकेशन कितना इफेक्टिव है, आप उनसे कितना आप English को प्रोनाउंस करना, English को कॉन्फिडेंटली बोलना आप कितना सीखोगे। जनरली आपने देखा होगा यूट्यूब पे जनरली टीचर्स पढ़ाते हैं, स्पोकन English पढ़ाने वाले टीचर्स, वो सारा खुद हिंदी में बोलते रहते हैं, ठीक है। उन्होंने मतलब थाउजेंड्स ऑफ वीडियोज पढ़ा दिए English कैसे बोलें कैसे बोलें, लेकिन खुद बोलना नहीं सीख पाए, खुद नहीं बोल पाते English को, खुद हिंदी में ही सब उन्हें बोल बोल के पढ़ाना पड़ता है, ठीक है। बट आप जब इन टीचर से पढ़ेंगे ना, देन यू विल रियलाइज कि ये वो रियल टीचर्स हैं जो आपको ट्रेन करेंगे, आपको इंस्पायर करेंगे, आपको मोटिवेट करेंगे। ये केवल आपको पढ़ाएंगे नहीं, ठीक है, कि मैं खाता तो हूं कैसे बोलना है, मैं खाता हूं कैसे बोलना है, ये नहीं, वो आपको रियल लाइफ में English को कैसे मतलब एक्सप्रेस किया जाता है, English में खुद को कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, दे आर वेरी मतलब they are very good speakers of English language, ठीक है, बेटर देन मी, मुझसे बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो आप <laughs> उनकी क्लास अटेंड करेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। हमने उनके कुछ डेमो वीडियो शूट किए हैं, वो आपको एप्लीकेशन पे भी मैं अवेल करवाऊंगा, ASEC FOUNDATION ऐप में वो आपको प्रीलोडेड मैं अवेल करवा दूंगा, ठीक है, आप वहां से भी उनको देख सकते हैं, ठीक है। और यूट्यूब पे ये जो प्लेलिस्ट है ASEC FOUNDATION, इसमें भी वो डेमो वीडियोस आपको अवेल हो जाएंगे, आप यहाँ से भी उनको देख सकते हैं, ठीक है। और फर्स्ट सितंबर से पहले मैं कुछ और वीडियोस भी, कुछ डेमो वीडियोस दुरानी सर के और सुजैन मैम के और अपने भी, ठीक है, कुछ और डेमो वीडियोस उसमें आपको अवेल करवा दूंगा, ठीक है। तो I think that's it, okay. So मुझे लगता है मैंने काफी डिटेल में इस बैच के बारे में आपको बता दिया, but still if you have got any query, आपको अभी भी अगर कोई क्वेरी है then you have got this WhatsApp numbers, आप इन WhatsApp नंबर्स के थ्रू अपनी क्वेरी को मतलब हमसे पूछ सकते हैं, और you can simply comment on this video, ठीक है। जब ये वीडियो सेव हो जाएगा तो आप इस वीडियो पे कमेंट करके भी अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं, and we will certainly get back to you, और हम आपको उसको आंसर भी करेंगे, ठीक है। तो अगर फिर भी इस बैच से रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना बताना रह जाता है तो आप हमसे या तो वीडियो पे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर ये WhatsApp नंबर से आप इन पे हमें WhatsApp के थ्रू पूछ सकते हैं, ठीक है। So keep learning, keep enjoying English, ठीक है। Thank you everybody, bye.